नमस्कार दोस्तों, आज हम जिस कंपनी को डिस्कस करने वाले हैं, जिसके फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस समझने वाले हैं, वो कंपनी एक फार्मा बेस्ड स्मॉल कैप की कंपनी है। और हम ये समझेंगे कि ये कंपनी हमें फ्यूचर में मल्टी बैगर रिटर्न जनरेट करके क्यों दे सकती है, क्योंकि मेरी सोच और समझ से मेरे को ये लगता है कि ये एक स्मॉल कैप की जो कंपनी है ये आपको फ्यूचर में एक मल्टी बैगर रिटर्न जनरेट करके दे सकती है। इसको समझने से पहले हम ये समझें कि कंपनी एग्जैक्टली क्या बनाती है। तो फार्मा बेस्ड कंपनी तो दवाएं बनाती है, किस रोग के लिए दवाएं बनाती है, कौन सी ऐसी डिजीज है जिसके लिए दवा बनाती है, अगर हम इसको समझें तो जो एनेस्थेटिया दिया जाता है, यानी अगर आपका कोई ऑपरेशन हो रहा है तो उस टाइम एनेस्थेटिक जो दिए जाते हैं जिससे आपकी पेन ना हो, उसके लिए कंपनी दवा बनाती है। एंटी अस्थमा के लिए दवा बनाती है, तो अस्थमैटिक्स जो लोग होते हैं जिनको सांस लेने में प्रॉब्लम होता है उसके लिए कंपनी दवा बनाती है। एंटीहिस्टामाइंस बनाती है, डीकॉग्नेस्टिक्स बनाती है, एंटीगोट बनाती है। अगर हम इनको थोड़ा थोड़ा समझे तो हमको समझ में आएगा कि एंटीगोट होता क्या है। अगर हम एंटी गाउट को समझे तो एक जो गठिया होता है, अगर आप देखे होंगे कि आपके आसपास सभी के परिवार में जो बुजुर्ग लोग हैं उनके घुटनों में दर्द होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं गठिया की प्रॉब्लम। तो ये गठिया जो जोड़ों में दर्द होता है, बहुत तेज दर्द होता है, पूरा रेड हो जाता है, उसके लिए एंटी गाउट जिसको बोलते हैं उसके लिए कंपनी दवा बनाती है। डीकॉग्नेस्टिक्स का मतलब होता है कि कंपनी जो सर्दी खांसी जुकाम होता है, तो सर्दी खांसी जुकाम में जो बहुत ज्यादा खांसी होती है और पूरी बॉडी में पेन होता है, उसके लिए कंपनी दवा बनाती है। अगर हम बात करें तो ये कंपनी एंटीहिस्टामाइन भी बनाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये कंपनी एंटीहिस्टामाइन बना रही है। एंटीहिस्टामाइन का मतलब क्या है कि ये जो एलर्जी हो जाती है, जैसे किसी को धूप से एलर्जी हो जाती है, तो किसी को किसी चीज के खाने से एलर्जी हो जाती है, किसी को वीट से एलर्जी हो जाती है, तो उसके लिए भी ये कंपनी दवा बनाती है। तो आप समझ सकते हैं कि ये जो कंपनी है कि जो ट्वेल्व प्रोडक्ट्स आपके यहाँ सामने रखे गए हैं, ये कंपनी ऐसे ऐसे छोटे छोटे जो नीच डिजीज हैं, अब चाहे एलर्जी से, अब एलर्जी हो गया तो आपको दवा तो चाहिए ही चाहिए। अब उस टाइम पे वो दवा कितनी महंगी मिलती है उससे आपको फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि आप चाहे जितना पैसा लगा के वो दवा लेंगे ही। आपको अस्थमा का अटैक आया तो अस्थमा के लिए जो दवा चाहिए वो तो आपको चाहिए ही चाहिए। एंटीहिस्टामाइंस, अगर आपको कोई कीड़े काट लिए, जैसे कोई भी कीड़ा होता है या किसी का डंक मार दिया, चाहे वो सांप का हो, बिच्छी बिच्छू का हो, तो उसके लिए जो दवा यूज होता है वो एंटीहिस्टामाइन ही होता है। तो एंटीहिस्टामाइन के लिए भी आपको उस टाइम पे आप पैसा नहीं देखेंगे कि कितने पैसे की वो दवा मिलती है, आप उसके लिए अपना सब कुछ देकर ऐसी दवा खरीदने जाएंगे ही जाएंगे। तो ये कंपनी है सुप्रिया लाइफ साइंस लिमिटेड। ये कंपनी जिस जिस दवा को बनाती है, मेरे को लगता है ये बहुत ही नीच प्रोडक्ट है और इस कंपनी के पास प्राइस जो है उसको अपने हिसाब से अरेंज करने का मौका है। मतलब अगर आप देखेंगे तो ऐसी, ऐसी कंपनियां अपने इस दवा को, अगर इस जो डिजीज है उसके लिए जो दवा बनाते हैं तो वो अपने प्राइस को घटा बढ़ा सकते हैं, क्योंकि अगर प्राइस को बढ़ा दिए तो प्रॉब्लम के टाइम पे आप ये नहीं देखेंगे कि कितनी महंगी मिल रही है, आपको कितनी भी महंगी मिलेगी आप उसको लेंगे ही लेंगे।
आ जाते हैं हम सबसे पहले इसके फंडामेंटल पे। फंडामेंटल सुप्रिया लाइफ साइंस का इतना अच्छा है कि आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि कंपनी हमको बाई क्यों करना चाहिए। सुप्रिया लाइफ साइंस का मार्केट कैप केवल 1500 करोड़ का है, मतलब बहुत ही स्मॉल कैप की कंपनी है, बहुत ही छोटी कंपनी है और इसका करंट प्राइस 191 रुपीस का चल रहा है। अगर हम कंपनी का हाई देखें तो कंपनी ने हाई बहुत हाई बना दिया है, 516 का हाई बन गया है और उसके रिस्पेक्ट में 170 का लो है और कंपनी अभी अपने लो वाले प्राइस के रेंज पे चल रही है। अगर हम कंपनी का स्टॉक पी देखें तो 15.7 का और इंडस्ट्री पी 23.6 का है, तो कंपनी अपने इंडस्ट्री पी से सस्ती मिल रही है। मैं आपको बताऊं कि ये जब कंपनी लिस्ट हुई थी तो 260 270 का इसने आईपीओ प्राइस रखा हुआ था। 260 270 के आईपीओ प्राइस पे भी ये कंपनी सस्ती थी। फिर, फिर से सुनिएगा, 260 270 के भी आईपीओ प्राइस पे कंपनी सस्ती थी। इसीलिए मैं बोलता हूं कि स्टॉक मार्केट एक ऐसा जगह है जहां पे आपको 100 का सामान 10 में भी मिल सकता है और 10 का सामान आप 100 में बेच सकती हैं। तो मेरे को लगता है कि ये कंपनी जो 100 के रेंज पे चलनी चाहिए वो 10 के रेंज पे चल रही है, यानी एक अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी दे रही है। लेकिन ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, केवल और केवल एजुकेशन पर्पज के लिए ये वीडियो है। अगर हम यहाँ पे बुक वैल्यू देखें तो कंपनी का 81.80, 81 रुपीज है और उसके रिस्पेक्ट में कंपनी 191 का चल रही है, यानी अगर हम 170 का स्टॉक प्राइस माने तो लगभग बुक वैल्यू का केवल डबल है। अब बुक वैल्यू का केवल डबल प्राइस पे है, इंडस्ट्री पी से सस्ती है, इसका मतलब ये सस्ते वैल्यूएशन पे। छोटी कंपनी है तो उसके ग्रो होने के चांसेस भी बहुत ज्यादा है। आज 1500 करोड़ की कंपनी है, कभी ये 15,000 के करोड़ की और कभी 1.5 लाख करोड़ की कंपनी बन सकती है। यानी यहां से इसके पूरे मार्केट कैप ही, यहां से जो मार्केट कैप है वो 100 टाइम्स ग्रो होने का मादा रखता है। अब समझिए, अगर किसी कंपनी के मार्केट कैप ही 100 टाइम्स ग्रो होने का चांसेस होता है तो उस कंपनी के शेयर प्राइस कितना ग्रो हो सकता है, share price 1000 times grow हो सकता है। ऐसा कंडीशंस देखने को मिलता है मेरे को इस कंपनी में, इसीलिए मैंने इस कंपनी को बाई किया है। अगर आप बोलेंगे तो मैं इसका स्क्रीनशॉट आपको भेज दूंगा कि मैंने इस कंपनी को बाई किया है। देखिए, मैंने बाई किया है, मेरे को अच्छा लगता है, मैं अपने हिसाब से आपको वीडियो बना रहा हूं। आप अपने सोच समझ से अपने जो फाइनेंशियल एडवाइजर होंगे उनसे पूछ के राय लेके आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। रिकमेंडेशन के लिए नहीं है कि आप मेरे कहने पे इन्वेस्ट करिए, मेरे कहने पे केवल आपको सीखना है, लर्निंग ही अर्निंग है। जितना लर्न करेंगे उतना ही आप अर्न करेंगे। अगर हम कंपनी का रोज देखें तो कंपनी का रोज 43 का है और आरओई देखें तो 34.3 का है। इतना अच्छा रोज और इतना अच्छा आरओई। रोज का मतलब क्या होता है कि कंपनी का जो मालिक है जितना पैसा इसमें इन्वेस्ट किया था उस पे वो उसको कितने परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है, तो उसको 43% का इंटरेस्ट मिल रहा है। और कंपनी में जो पैसा बाकी लोग लगाए थे उस पे कितने परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है, तो उस पे 34.3% का इंटरेस्ट मिल रहा है, जो कि बेहतरीन है। अगर हम इसके पीयर कंपैरिजन करें सुप्रिया लाइफ साइंस का, तो बहुत बड़े-बड़े नाम आएंगे, जैसे सन फार्मा, आप देख सकते हैं कितनी बड़ी कंपनी है, 2.5 लाख करोड़ के करीब की कंपनी है। डॉक्टर रेड्डीज लैब 77,000 करोड़ की कंपनी है, सिप्ला 72,000 करोड़ की कंपनी है, टोरेंट फार्मा 52,000 करोड़ की कंपनी है, जायडस लाइफ साइंस 49,000 करोड़ की कंपनी है, अरबिंदो फार्मा, इस पे भी मैंने एक वीडियो बनाया, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये भी मेरे को बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी पे मिल रही है, 30,000 करोड़ की कंपनी है। इसमें सबसे सस्ती पी पे कौन कंपनी चल रही है? Aurobindo pharma, Supriya life science. Supriya life science इतनी छोटी है, लेकिन अगर हम इसका रोज देखें तो रोज देखिए 42.98, यानी 43 का आरओसी है और आरओई 34 का। इतना रोज और इतना आरओई कौन सी कंपनी जनरेट कर रही है? आप यहां देखिए, कोई ऐसी कंपनी है जो इतना रोस और इतना आरओई जनरेट करके दे रही है? मेरे के नजर में कोई ऐसी कंपनी नहीं है जो इतना अच्छा रोस और इतना अच्छा आरओई रिटर्न जनरेट करके दे रही है। जिस मार्केट कैप की कंपनी है उसके रिस्पेक्ट में जितना रोस और आरओई कंपनी जनरेट कर रही है, 23 की पी पे कंपनी 15 के पी पे मिल रही है, कंपनी 43 और 34 का रोस और आरओई जनरेट कर रही है। इतना अच्छा रिटर्न जनरेट करने वाली कंपनी, जो, अ, प्रमोटर्स हैं, जो बड़े हैंड्स हैं, इसको इतना नीचे गिरा दिए हैं इस कंपनी को। आप देखिए इस कंपनी का अगर हम पी देखें तो एकदम लोअर लेवल पे है, 15 पॉइंट, और सबसे लोअर चला गया था 12। तो जो इनकी पिछले मैक्सिमम अगर हम देख लें तो 16 है, क्योंकि अभी ब-, हाल ही की लिस्टेड कंपनी है, बहुत पहले की लिस्टेड कंपनी नहीं है। तो मेरे हिसाब से सस्ती वैल्यूएशन पे है, डेट फ्री कंपनी है, केवल 36 करोड़ का डेट है 636 करोड़ के रिजर्व के रिस्पेक्ट में। तो रिजर्व के रिस्पेक्ट में कंपनी के पास 9 के बराबर डेट है, कंपनी के पास कोई भी कर्जा नहीं है। अगर हम इस 36 करोड़ को 636 करोड़ के रिस्पेक्ट में देखें तो कंपनी का अगर हम क्वार्टरली रिजल्ट देखें तो आप रिजल्ट देखिए कंपनी का, अगर हम ईयरली रिजल्ट देखें कंपनी का तो 2017 में कंपनी केवल एक सौ चौरासी करोड़ का बिजनेस करती थी। एक सौ चौरासी करोड़ पे कंपनी केवल 6 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट करती थी। इस 6 करोड़ के नेट प्रॉफिट बढ़ के 150 करोड़ का नेट प्रॉफिट हो गया। एक सौ चौरासी करोड़ का सेल्स बढ़ के 530 करोड़ का सेल्स हो गया। टाइम पीरियड देखिए कितने टाइम लगे 2017 से 2022, 3 साल उधर यानी 5 साल में। 5 साल में कंपनी में कितना ग्रो हुआ है आप यहां पे देखिए, एक सौ चौरासी करोड़ का सेल्स बढ़ के 500 करोड़ हो गया है। 6 करोड़ 10 करोड़ का नेट प्रॉफिट बढ़ के 150 करोड़ का हो गया है। अगर हम इस क्वार्टर इस ईयरली की बात करें तो कंपनी का सेल्स 500 करोड़ है। कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है उसमें 30 परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन दिखा रहा है। उससे पहले कंपनी 40 44 परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जनरेट करती थी, जबकि 2017-2018 में कंपनी 9-10 परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जनरेट करती थी। तो कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन इतना हाई क्यों है? क्योंकि कंपनी नीच फैक्टर में काम करती है, एलर्जी से रिलेटेड दवा बनाती है, अस्थमा से रिलेटेड दवा बनाती है, किसी कीड़े मकोड़े के काट लेने की जो जो पेन होता है उसके रिस्पेक्ट में कंपनी दवा बनाती है, गठिया जो जोड़ों में दर्द होता है उसके रिस्पेक्ट में कंपनी दवा बनाती है। तो कंपनी जिस सेक्टर में काम करती है वो सेक्टर ही ऐसा है, वो बीमारी ही ऐसी है कि उस टाइम पे लोग कितना भी महँगा दवा मिलेगा लोग खरीदेंगे, वो पैसे नहीं देखेंगे। तो मेरे रिस्पेक्ट में ये कंपनी जिस हिसाब से इस स्मॉल कैप की कंपनी है, आगे चलकर आपको एक मल्टी बैगर रिटर्न जनरेट करके दे सकती है, मेरे को ऐसा लग रहा है। अगर हम कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी पिछले पांच सालों का देखें तो 44 परसेंट का रिटर्न ऑन इक्विटी है। आप सोचिए कितना जबरदस्त है। अगर पांच साल का हम कंपाउंडेड सेल्स देखें तो 24 परसेंट का सेल्स है और पांच साल का अगर हम कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो तिरानवे परसेंट का प्रॉफिट ग्रोथ है। आप ऐसी कंपनी का अगर फंडामेंटल अगर आप यहां पे समझ पा रहे होंगे तो आप समझिए ऐसा फंडामेंटल आपको किस कंपनी में देखने को मिलता है। फार्मा की बेस्ट कंपनी है सुप्रिया लाइफ साइंस मेरे रिस्पेक्ट में। अगर हम यहां पे कंपनी के रिजर्व देखें तो 2017 में कंपनी के पास केवल 30 करोड़ का रिजर्व था, उसके रिस्पेक्ट में 140 करोड़ का कर्जा था। 30 करोड़ का रिजर्व बढ़ के 636 करोड़ का रिजर्व हो गया। 140 करोड़ का कर्जा घट के 36 करोड़ का कर्जा हो गया। तो आप समझिए रिजर्व बहुत ही ह्यूज तरीके से ग्रो हुआ है और कर्जा नौ के बराबर है। एक तरीके से डेट फ्री कंपनी आपको मिल रही है। फिक्स एसेट्स देखें तो नवासी करोड़ का फिक्स एसेट्स 2017 से बढ़ के इक्यानवे करोड़, निन्यानवे करोड़, 100 करोड़, 190, एक सौ नवासी, लगभग 200 करोड़ का कंपनी के पास फिक्स एसेट्स है। कंपनी CWIP यानी लगातार जो एपीआई है, जो दवा बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट होते हैं उसको बोलते हैं एपीआई, लगातार उसमें क्या कर रही है, इन्वेस्टमेंट कर रही है। नए नए एपीआई आरएनडी में कंपनी खर्चा करती है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में कंपनी खर्चा करती है। अगर हम इसके फंडामेंटल को और अच्छे से समझे तो कंपनी का बिजनेस केवल इंडिया में नहीं है। अगर हम यहां पे देखें तो कंपनी का जो बिजनेस है, अगर आप यहां पे देखेंगे तो कंपनी का बिजनेस कहां कहां है। कंपनी का बिजनेस एशिया में केवल 51% है, यूरोप में 30% है, लैटिन अमेरिका में 12% है, नॉर्थ अमेरिका में 3%, अदर एफोर, यानी पूरे वर्ल्ड में कंपनी का बिजनेस है। तो इंडिया बेस्ड कंपनी नहीं है, ये कंपनी वर्ल्ड बेस्ड कंपनी है। अगर हम यहां पे एक चीज और समझे, इसके प्रमोटर्स होल्डिंग को समझे, तो आप यहां पे देख पाएंगे कि जो कंपनी का प्रमोटर्स होल्डिंग है 68.24, जो 2021 में था वही 2022 और वही 2023 में भी चल रहा है। तो प्रमोटर्स ने जब इसको आईपीओ के टाइम पे अपने जो स्टेक्स था उसको सेल किया था, उसके बाद प्रमोटर्स ने सेल नहीं किया है। अगर हम डीआईज देखें तो 7.89 परसेंट डीआईज है और लगभग 6 परसेंट, साढ़े छह परसेंट एफआईज भी इन्वेस्टेड है। तो कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं है, 16-17 परसेंट यहाँ पे पब्लिक भी इन्वेस्टेड है। तो मेरे हिसाब से ये कंपनी बेहतरीन है। अगर हम इसके टेक्निकल कंडीशंस में देखें तो हमें यह समझ में आएगा कि कंपनी प्रेजेंट टाइम में अपने जो टॉप जनरेट की थी वो टॉप किस रेट पे है। अगर हम यहां पे समझ पाए और देखें तो उस कंपनी का टॉप किस रेट पे है, तो कंपनी जब टॉप जनरेट की थी वो प्राइस था लगभग 600 के करीब। कंपनी 600 का प्राइस जनरेट की थी 270 के आईपीओ प्राइस से, यानी यहां से भी कंपनी डबल हो गई थी, 100 परसेंट से ऊपर का रिटर्न दिया था आईपीओ के बाद, लेकिन कंपनी वहां से नीचे गिरती गई, गिरती गई, नीचे इसको गिराते गए और अभी कंपनी इस टाइम पे 170 यानी लगभग 200 के रेट पे देखने को मिल रही है, 190, 170, 200 के रेट पे देखने को मिल रही है, 190 से लेकर 200 के रेट पे कंपनी देखने को मिल रही है और लोवेस्ट प्राइस 170 चला जा चुका है। तो यहां से अगर हम गिरावट देखें तो कंपनी में कितने परसेंट का गिरावट हो चुका है, टॉप से देखें तो 70 परसेंट का गिरावट हो चुका है। एक ऐसी कंपनी जो अच्छा खासा रिटर्न जनरेट कर सकती है, एक ऐसी कंपनी जिसके फंडामेंटल एकदम स्ट्रांग है, स्ट्रांगेस्ट फंडामेंटल है, लेकिन उसका शेयर प्राइस 70 परसेंट नीचे। तो आप बोलेंगे सर इतना ऐसा क्यों है? इसमें जो प्रॉब्लम है, अगर हम इसके क्वार्टरली रिजल्ट देखें तो क्वार्टरली रिजल्ट में आप एक चीज नोटिस करेंगे कि यहां से हम चार क्वार्टर का रिजल्ट देखते हैं, एक सौ इक्यासी, एक सौ एक, एक सौ बारह और एक सौ पांच। तो पिछले चार क्वार्टर से जो उसका रिजल्ट है या पिछले छह सात क्वार्टर से हम रिजल्ट देखें तो उसका सेल्स लगभग सेम देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखें तो जो 50 परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, तिरपन परसेंट का, इकतालीस परसेंट का, वो घट के इस क्वार्टर में बारह तेरह परसेंट का जो हमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से इसके से, इसके जो नेट प्रॉफिट है उसमें प्रॉब्लम हुआ है। जो नेट प्रॉफिट 25 करोड़ से लेकर 36 करोड़, अड़तालीस करोड़ था, वो घट के 9-10 करोड़ का हो गया। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन फिर से बढ़ जाएगा। ऐसा नहीं कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन इस जैसे ही आप देखेंगे कि थोड़ा सा मार्केट सही होगा, थोड़ी सी चीजें सही होंगी, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन ऐसी कंपनियों का बढ़ने में कोई टाइम नहीं लगता है। ऐसी कंपनियों का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बहुत तेजी से ग्रो होता हुआ आपको देखने को मिलेगा। एक ऐसी कंपनी जो इतना अच्छा खासा प्रोडक्ट बनाती है, आप अच्छा एक चीज नहीं है जो मैंने बताया उसके अलावा भी कंपनी आप देखिए एंटी एलर्जिक से है, अस्थमा से रिलेटेड है, डी कांग्रेस जो सर्दी खांसी जुकाम होता है उसके लिए है, जो जोड़ों में दर्द होता है उसके लिए है, जो पायर, पायरिया हो जाता है दांतों में उसके लिए कंपनी अपने प्रोडक्ट बनाती है, बहुत सारे विटामिन्स के लिए बनाती है, जो मलेरिया मलेरियल जो बीमारी है उसके लिए है, डिप्रेशन में जो यूज होता है, डिप्रेशन के टाइम पे जब इंसान डिप्रेस्ड हो जाता है तो उसमें जो दवा यूज होता है, गॉट, अपने अब गाउट बताया मैंने कि जो अस्थमा की बीमारी है, जो जोड़ों में दर्द होता है, जो पेन होता है, उसके लिए कंपनी अपने प्रोडक्ट बनाती है। तो आप इनके प्रोडक्ट देख के आपको ये नहीं समझ में आ रहा है कि कंपनी कितना ज्यादा नीच तरीके से काम कर रही है और कंपनी का share price आपको 70% नीचे मिल रहा है। तो इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी मेरे को नहीं लगता है कि एक स्मॉल कैप में जो लॉन्ग टर्म में आपको ह्यूज रिटर्न जनरेट करके दे सकता है, इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिलेगी। अगर ये कंपनी जिस हिसाब से काम करती है, अच्छा खासा रिजल्ट जनरेट करती रहती है, तो आप यहां देखेंगे कि ये कंपनी आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देगा। अगर कंपनी दो सालों में भी अपने टॉप को जनरेट करती है यहां से, तो आपको लगभग 250% का रिटर्न जनरेट करके कंपनी आने वाले दो सालों के अंदर अंदर दे सकती है। तो आने वाले दो सालों में आपको 250% रिटर्न के लिए सुप्रिया लाइफ साइंस को आप देख सकते हैं, लेकिन कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आप अपने ड्यू और डिलीजेंस से इस कंपनी में इन्वेस्ट कर सकती है। यानी आपको फ्यूचर में ये कंपनी दो तीन साल के अंदर अंदर अगर आपको तीन साल में कंपनी 300% का रिटर्न जनरेट करके दे दे तो भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि मेरे को लगता है कि ये कंपनी फ्यूचर की मल्टी बैगर रिटर्न जनरेट करके देने वाली कंपनी है, जो आपको जिस रेट में मिल रहा है ऐसे रेट में फिर से ये कंपनी मिले ऐसा पॉसिबल नहीं है। ऐसे ही फंडामेंटल एनालिसिस के लिए, टेक्निकल एनालिसिस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने फ्रेंड्स को शेयर कर सकते हैं, इस ग्रुप को आगे बढ़ाने में हेल्प कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you, thank you so much.